हेलो दोस्तों, मैं पवन मलिक, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अलग टॉपिक के बारे में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा किसान कोटे प्लॉट के बारे में, क्योंकि काफ़ी लोग जो है किसान कोटे के प्लॉट के बारे में जानना चाहते हैं, जैसे कि कैस क्या होते हैं किसान कोटे के प्लॉट, क्या इनमें भी इन्वेस्ट किया जा सकता है यमुना अथॉरिटी में, अगर किसी भी साइज में या किसी भी प्रॉपर्टी में कोई इन्वेस्ट करना चाहता है तो वो जानना चाहता है कि किसान कोटे के प्लॉट में भी इन्वेस्ट किया जा सकता है, क्या ये इन्वेस्ट करना हमारा सेफ रहेगा, इसके बारे में भी जानना चाहते हैं। और इनको अगर हम खरीदना चाहते हैं तो किस किस तरीके से हम इन प्लॉट को खरीद सकते हैं और किस तरीके से अभी जो है ये प्लॉट पेपर पे है, वो सभी के बारे में आज की वीडियो में हम डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि आपने ये प्लॉट जो है नोएडा में भी देखे होंगे पाँच परसेंट किसान कोटे के नाम से। आपने ये प्लॉट ग्रेटर नोएडा में भी देखे होंगे, काफ़ी जगह पे इंडस्ट्रियल एरिया है काफ़ी बड़ा कासना के आसपास, वहाँ भी आपने सुना होगा किसान कोटे के छः परसेंट किसान कोटे के प्लॉट, वहाँ पे भी आपने सुना होगा। और यमुना में जो है ये प्लॉट सात परसेंट किसान कोटे के नाम से जाने जाते हैं, सेवन परसेंट किसान कोटा सबसे ज़्यादा यहाँ पे यमुना में ही जाना जाता है और काफ़ी चर्चा में रहता है। कोई भी अगर यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहता है या वो इन्वेस्ट कर चुका है तो वो मोस्टली सभी किसान कोटे प्लॉट के बारे में जानते हैं। तो किसान कोटे के प्लॉट होते कौन से हैं, सबसे पहले थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं। तो जिन किसानों की ज़मीन अथॉरिटी लेती है, एक्वायर करती है, उनको वो ज़मीन के बदले सात परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट के प्लॉट जो है वो प्रोवाइड कराती है। यानी कि अगर यमुना में है तो सात परसेंट और वो जैसे ग्रेटर नोएडा में तो छः परसेंट, उसी के हिसाब से यमुना अथॉरिटी जो है वो यहाँ पे यमुना में जिन भी किसानों की ज़मीन उसने एक्वायर की है उनको यहाँ पे वो प्लॉट जो है वो देती है सात परसेंट के। इसमें एक और दिक्कत है थोड़ी सी, वो भी क्लियर हो जाए। मानो आपने यहाँ पे कभी ज़मीन खरीद ली कुछ टाइम पहले तो और आपका एड्रेस कहीं और का है, आप जो है यमुना अथॉरिटी के अंडर जो है नहीं आते, आपका एड्रेस दिल्ली का है या नोएडा, आपका एड्रेस जैसे गाजियाबाद का है या कहीं और का है, आपका हरियाणा का किसी भी जगह का है, या आप कहीं पे से भी इंडिया से, और आपने यहाँ पे आके ज़मीन खरीद ली है तो आपको ये प्लॉट नहीं मिलेगा। ये एक तरीके से आपका गैर पुश्तैनी प्लॉट हो जाएगा। ये उन्हीं लोगों को प्लॉट मिलते हैं जिनकी पुश्तैनी ज़मीन होती है या जो यहाँ के रहने वाले लोग हैं उन्हीं को मोस्टली ये प्लॉट जो है वो मिलते हैं सात परसेंट के। तो इसमें ये भी एक दिक्कत रहती है, इसका भी आप ध्यान एक से देखें अगर आप यहाँ पे प्लॉट वगैरह खरीद रहे हैं। बाकी की बात जो है वो मैं आगे भी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इस तरीके से ये प्लॉट होते हैं किसान कोटे के। जिन एक मैं सिंपल भाषा में बताऊं तो जिन किसानों की ज़मीन अथॉरिटी लेती है उनको ज़मीन के बदले वो मुआवजा भी देती है और उसी के साथ साथ रहने के लिए प्लॉट भी देती है। अब इस प्लॉट में हम दो तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको हम रहने के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें हम अगर कोई कॉमर्शियल वर्क करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इसी के हिसाब से इसमें 50 परसेंट कॉमर्शियल और 50 परसेंट रेजिडेंशियल जो है हम इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं।
अब इन्हीं की यहीं पे बात करते हैं कि ये किस किस साइज़ में जो है अवेलेबल हो जाते हैं। तो साइज़ में इसका कोई ऐसे क्लियर नहीं है। इसमें छोटे से छोटा साइज़ जो है वो 60 मीटर का होता है यमुना में, और बड़े से बड़ा साइज़ जो है वो 2500 स्क्वायर मीटर का होता है। यानी कि अगर कम से कम आपको प्लॉट मिलेगा तो 60 मीटर के आसपास मिलेगा, और बड़े से बड़ा चाहे आपकी कितनी भी ज़मीन अथॉरिटी ने ली है, आपको यहाँ पे 2500 मीटर तक का ही प्लॉट मिलेगा। कई बार क्या होता है लोग, वो मैं आपको बताऊँ कि जैसे कि अभी ये नक्शा 11 पे मोस्टली प्लॉट होते हैं यहाँ पे सात परसेंट के, तो उसमें हिसाब लगाया जाता है कि इनकी कितनी ज़मीन गई है, उसके हिसाब से इनको कितना प्लॉट मिलेगा, और एक तरीका होता है कि कितना इनको मुआवजा मिला है, उस तरीके से हिसाब लगाया जाता है कि इनको कितना प्लॉट मिलेगा। तो मोस्टली नक्शा 11 में इस तरीके से हिसाब लगाया जाता है। कई बार क्या होता है कि लोगों की, बहुत लोगों की ज़मीन जो है काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा जाती है, और वो पेमेंट अब जब अपना प्लॉट सेल करते हैं तो वो जैसे कि तीन हज़ार स्क्वायर मीटर, चार हज़ार, पाँच हज़ार स्क्वायर मीटर के हिसाब से हिसाब लगा लेते हैं कि हमारा प्लॉट इतना बन रहा है हमारे प्राइस के हिसाब से और ज़मीन के हिसाब से। मगर ये एक अथॉरिटी का रूल है कि 2500 स्क्वायर मीटर से बड़ा प्लॉट वो किसी को भी नहीं देगी, चाहे उस किसान की कितनी भी ज़मीन गई हो, और छोटे से छोटा प्लॉट जो वो 60 मीटर। तो इस तरीके का प्रावधान है अथॉरिटी का, तो इस पर आप ध्यान रखें। आप अगर कोई भी प्लॉट खरीदें तो उसमें पहले ये देख लें कि आपका 2500 से बड़ा जो है प्लॉट नहीं होना चाहिए। अगर आप उसको पैसे दे रहे हैं, आप खरीद रहे हैं, तो 2500 से ज़्यादा आप पैसे ना दें। और अब अगर वो कहते हैं किसान कि हमें, हमारी तो ज़मीन ज़्यादा गई है, हमें ज़्यादा बड़ा प्लॉट मिलेगा, तो आप उनको बोलिए जिस टाइम पे आपकी रजिस्ट्री होगी उस टाइम पे ही हम आपको बाकी की पेमेंट करेंगे, अभी 2500 के ही पेमेंट करेंगे। क्योंकि इस तरीके के भी काफ़ी केस जो है वो सुनने में आए कि लोगों ने तीन तीन हज़ार और पैंतीस सौ, चार हज़ार तक के भी प्लॉट खरीदे, जो कि यहाँ पे यमुना अथॉरिटी में अलाउ नहीं है। यहाँ पे जो प्लॉट मिलेगा वो 2500 स्क्वायर मीटर तक का ही बड़े से बड़ा साइज यहाँ पे किसान को मिलेगा। अब ये तो हो गई साइज की बात। अब बात करते हैं कि इस प्लॉट को कैसे कैसे खरीदा जा रहा है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, एक क्लियर एक यहाँ पे इस तरीके का रूल है कि जब तक प्लॉट मौके पे नहीं लगता है या हम उसकी डायमेंशन का पता नहीं कर सकते हैं कि ये प्लॉट की डायमेंशन ये है, जैसे कि कोई 300 स्क्वायर मीटर का प्लॉट है, उसकी डायमेंशन है 12 बाई 25, जब तक हम किसी की डायमेंशन नहीं पता कर सकते तब तक उसकी यहाँ पे रजिस्ट्री नहीं होती है या ना ही उसमें इस तरीके से वो सेल होता है रजिस्ट्री के थ्रू। तो अभी किसान कोटे के जो प्लॉट है ये यमुना में मोस्टली जो है वो लोकेशन पे नहीं है, जैसे कि सेक्टर 18, सेक्टर 20, सेक्टर 22, सेक्टर 16, सेक्टर 17 या इंडस्ट्रियल सेक्टर है, सेक्टर 32, सेक्टर 29, कोई भी सेक्टर है जहाँ पे भी किसान कोटे के प्लॉट है, तो वहाँ पे क्या है कि अभी कहीं भी लोकेशन पे ये नहीं है कि यहाँ पे किसान कोटे के प्लॉट जो है इस तरीके से लगेंगे। लैंड क्लियर है मैप में, अगर आप देखेंगे या आप ग्राउंड पे भी आके देखेंगे तो आपको लैंड देखने के लिए मिल जाएगी कि ये लैंड है किसान कोटे की, यहाँ पे किसान कोटे के प्लॉट मिलेंगे किसानों को। मगर ये कहीं भी क्लियर नहीं है कि इस तरीके से प्लॉट होगा, ये डायमेंशन होगी, इस तरीके का कोई भी मैप अभी तक तैयार नहीं हुआ है। कुछ मैप आपको देखने के लिए मिलेंगे, काफ़ी डीलर भेजते होंगे, मगर वो सब फर्जी हैं। कोई ग्रेटर नोएडा का उठाया हुआ है, कोई नोएडा का उठाया हुआ है, इस तरीके के मैप है। तो उनको देख के आप किसी भी झांसे में ना फंसे, ये क्लियर आप समझ लें। अभी ये प्लॉट मोस्टली जो है वो नक्शा ग्यारह पे है। एक सेक्टर है यहाँ पे सेक्टर 25, जहाँ पे कुछ लोगों को अलॉटमेंट लेटर जो है वो मिल चुके हैं, मगर उसमें भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि क्योंकि उनको काफ़ी टाइम पहले यहाँ पे अलॉटमेंट लेटर जो जारी हुए थे और अलॉटमेंट लेटर मिलने के बाद जो डेवलपमेंट चार्ज होता है, जो किसान को पे करना होता है या जिसने खरीद लिया उसको पे करना होता है, क्योंकि अथॉरिटी ये जो सात परसेंट के प्लॉट देती है इनको डेवलप जो है अथॉरिटी करती है, जैसे लाइट का, पानी का, रोड का, सीवर का, सभी काम जो है वो अथॉरिटी करती है। तो उसके एवज में वो उनसे डेवलपमेंट चार्ज लेती है। डेवलपमेंट चार्ज जो है अलॉटमेंट लेटर जब मिलता है तो उसमें पूरा उसका ब्यौरा होता है कि आपका इतने मीटर का प्लॉट है, इसके नाम से है, इनको इतना डेवलपमेंट चार्ज हो वो पे करना पड़ेगा, वो सब उसमें पूरा ब्यौरा होता है। और दो महीने का टाइम दिया जाता है कि आपको ये डेवलपमेंट चार्ज हो वो पे करना है होता है। मगर काफ़ी किसान ऐसे हैं, मोस्टली किसान ऐसे ही हैं जिन्होंने वहाँ पे डेवलपमेंट चार्ज जो है पे नहीं किया सेक्टर 25 में, और उन पे जो है काफ़ी पेनल्टी जो है वो लग गई। तो वो प्लॉट पे काफ़ी पेनल्टी लगी हुई है, वो भी आप देख लें अगर आप सेक्टर 25 में प्लॉट परचेज कर रहे हैं। और मोस्टली जो ये सेक्टर हैं, सेक्टर 18, 20, सेक्टर 22, मोस्टली जो सेक्टर हैं यहाँ पे नक्शा 11 पे जो है प्लॉट सेल होते हैं, जिसमें हम हिसाब लगाते हैं, लोग हिसाब लगाते हैं कि इतनी इनकी ज़मीन गई है, इतना इनको मुआवजा मिला, इस हिसाब से इनको इतनी प्लॉट जो है वो मिलेगा। इस तरीके से अब ये प्लॉट सेल हो रहे हैं नक्शा ग्यारह के एक तरीके से उस पेपर पे। बाकी इसमें अभी रजिस्ट्री होती नहीं है क्योंकि प्लॉट जो है वो मौके पे नहीं है, उसकी डायमेंशन का पता नहीं किया जा सकता, इसलिए उसमें रजिस्ट्री नहीं हो रही है। तो अभी इसकी रजिस्ट्रार ऑफिस में आपका एग्रीमेंट होता है, जीपी होती है, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी, और आपकी वसीयत हो जाती है। बाकी इसमें रजिस्ट्री या ट्रांसफ़र ऐसा कुछ नहीं है। आपको ये तीनों चीज़ें इसमें मिलेंगी, आपको जीपीए मिलेगा, एग्रीमेंट मिलेगा और वसीयत मिलेगी। अगर इस माध्यम से आप इनको खरीद सकते हैं तो आप इन प्लॉटों को खरीदें, क्योंकि अभी इनमें रजिस्ट्री नहीं हो रही है। इसमें रजिस्ट्री जो है जब ये प्लॉट मौके पे लग जाएंगे, चाहे आने वाले एक साल में लगे, दो साल में लगे, डेढ़ साल में लगे, कभी भी लगे, तब इनकी रजिस्ट्री होगी। पहले इनकी रजिस्ट्री किसान के नाम होगी, किसान अपने नाम कराएगा और उसके बाद किसान आपको ये ट्रांसफ़र करेगा। तो अभी जो सेल परचेजिंग है वो इस तरीके से चल रही है, जीपी एग्रीमेंट और वसीयत से, बाकी रजिस्ट्री या ट्रांसफ़र वगैरह हो नहीं रहा है इसमें कहीं भी यमुना में। तो आप अगर इस तरीके से खरीद सकते हैं इन प्लॉटों को तो आप इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन्वेस्ट का एक अच्छा वो है ऑप्शन, अगर आपको ठीक प्लॉट मिल जाता है, ठीक किसान से मिल जाता है, ठीक डीलर के थ्रू आपकी डील हो जाती है, तो ऑप्शन काफ़ी अच्छा है, क्योंकि रेट जो है वो काफ़ी कम है। अगर आप आज जाके देखें नोएडा, ग्रेटर नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में अगर आप देखते हैं जिन प्लॉटों की रजिस्ट्री हो रही है, किसानों ने रजिस्ट्री करा ली है, अब वो सेल कर रहे हैं, तो वो प्लॉट जो है आपको तीस से लेके चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये पर स्क्वायर मीटर तक आपको ग्रेटर नोएडा में देखने के लिए मिलेंगे। अगर यहीं आप देखें नोएडा में जाके तो आपको नोएडा में अस्सी लाख हज़ार से लेके और लाख तक के जो है इनके स्क्वायर मीटर के जो है रेट वो देखने के लिए मिलेंगे। तो इन्वेस्टमेंट अच्छा है, अगर आपकी डील आपके कोई जानने वाले हैं जो किसान बेच रहे हैं उनसे आप खरीद लेते हैं, या आप डीलर को अच्छे से जानते हैं और अच्छे से आपकी डील होती है तो तो ठीक है। बाकी इसमें इशू भी थोड़ा बहुत आ सकता है, उसके लिए आप तैयार रहें। अगर आगे थोड़ी बहुत इशू आता है तो उसको देखने के लिए तभी आप इनमें इन्वेस्ट करें। इन्वेस्ट का एक अच्छा माध्यम है, अच्छा सोर्स है यहाँ पे, ऐसा नहीं है क्योंकि इसमें आप 50 परसेंट कॉमर्शियल और 50 परसेंट रेजिडेंशियल यूज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही था किसान कोटे के बारे में। अगर और भी कोई आप जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं वीडियो कमेंट बॉक्स में, या जो नंबर यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराया गया है उस पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, बाकी की जानकारी आप वहाँ से ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उन लोगों के पास शेयर करें जो यहाँ पे किसी भी तरह की प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उनको पास आप हमारी वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।